We are building a car company, not just a car. This car is going to provide the halo for everything that comes in the future. It's going to set the DNA right here. ये थे Mr. Anand Mahindra, जो पीनिन फरीना बटीस्टा हैपरकार की तारीफों के फुल बांद रहे थे. और वो ऐसा इसले कर रहे थे, क्योंकि ये है फराजी 980 स्टडाले, और ये फराजी की अब तक की सबसे पावफुल कार है, और ये 980 होर्सफावर प्रेड्यूस करती है. ये है Lamborghini Sian, ये दुनिया की सबसे ज़्यादा पावफुल रोड लीकल Lamborghini है, और ये है Pagani Vaira R, ये कार प्रेड्यूस करती है 38 होर्सफावर और ये Pagani की सबसे ज़्यादा पावफुल कार है, अभी जो मैंने Pagani Lamborghini और फराजी की गाड़ियां दिखाई हैं, ये तीनों ही प्रेड्यूस करती है, जिसकी मरत से ये गाड़ी 0-100 की रफ्तार सिर्फ 2 सेकेट के अंदर ही पकड़ लेती है, और ये कार Pinin Faina ने बनाई है, वो Italian company जिसे महिंद्रा ने 2015 में ही acquire कर लिया था, Pinin Faina दुनिया की सबसे मशूर आटो डिजाइन फर्म है, जिसने Lancia, Mazerati और Alfa प्रेड के लिए डिजाइन करते रहे हैं, अंटिल 2019, जब बतीस्टा को अन्वेल किया गया, जो Pinin Faina की पहली ऐसी कार थी, जो उनका खुद का बैच करी करती थी, जिसको करने का सपना company के founder बतीस्टा Pinin Faina ने देखा था, जिनकी debt 1966 में ही हो गई थी, Pinin Faina का सपना तो बहुत टाइम बात पूरा हुआ, लेकिन ये वीडियो मैंने एक Italian entrepreneur की कहानी सुनाने के लिए नहीं बनाई है, बलकि ये बताने के लिए बनाई है, कि अगर आनन्द महिंद्रा Pinin Faina के पीछे ना होते, तो Pinin Faina के लिए एक hypercar develop करना तो बहुत दूर की बात है, और autocar के इस interview में उन्होंने ऐसा बोला भी है, आनन्द महिंद्रा इतने ज़्यादा शौक इसलिए हैं, क्योंकि बटीस्टा कोई आम hypercar नहीं है, जैसा मैंने पहले बताया है, ये car 1900 horsepower produce कर सकती है, क्योंकि ये किसी भी road legal car के लिए बहुत ज़्यादा power है, इस वक्त दु है, Remax C2, Lotus Evisa और Aspark Out, और एक दो और भी हैं, लेकिन उनका पता नहीं कि वो कब road पर देखने को मिलें, जैसे Tesla Roadster, अब ऐसा भी नहीं है कि महिंद्रा ने पिनिन फईना को सिर्फ बटीस्टा को डवलप करने के लिए acquire करा था, बलकि 2015 में आनन्द महिंद्रा ने ये बोला थ पहले हमें पहले पीनिन फईना की बहुत ही कूपसूरत हिस्ट्री में डाइवीन करना पड़ेगा, ये समझना होगा कि कैसे इतनी बड़ी डिजाइन फ़र्म, बेंकरफ सी कगार पर आ गई, जिसके चलते हुनके सबसे पुराने क्लाइंट, फराजी ने भी उनकी कोई खा हम सब जानते हैं कि जॉब पाना कितना ज़्यादा मुश्किल है, पचास जगा रिजूम बेजो, दुनिया भर के एचार्स को अप्रोच करो, और फिर भी अगर कोई मुश्किल से जॉब मिल जाए, या तो सेलरी में कॉम्प्रमाइस करो, या फिर जॉब डोला, बट या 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 याम के एन्वल नंबर से जादा है, और ये सारी ही जॉब्स सभी के लिए अविलेबल हैं, इंडिया के आट्सो से ज्यादा टॉप कंपनीज में, लाइक बिसलेडी, पेटियम और मीशो, आपको सिफ रिजलेवल पे जाके उनका फ्री टेस्ट रेना हैं, अगर आप कौलिफाय करते हैं, तो आप Tech, Sales, HR जैसे 11 डिफरेंट डॉमेंस में आप करियर किक स्टार्ट कर सकते हो, और सबसे बड़ा प्लस पोइंट ये है, आप इनके प्लेटफर्म से इन डॉमेंस के लिए प्रपैर भी कर सकते हो, with best courses out there, all you have to do is apply for the course, इसके बाद Re-Level के admission team आपके साथ online meeting करेगी, वो बस यहीं देखेंगे कि आपके अंदर वो मेहनत करने का जनून है के नहीं, you can also grab this opportunity, go and check out Re-Level courses today, your best career choices, just click away, Pinin Farina की शुरुवात 1930 के दशक की शुरुवात में इटली के शहर टूरिन में तब हुई, जब Battista Farina अपने भाई की coach building firm, stabilimenti Farina से अलग हुए, Battista Farina automobile designer और builder थे, और उनके नाम के बीच में Pinin इसरे लगता था, क्योंकि इटालियन में Pinin का मतलब होता है, चोटा भाई, जो कि अब नाम में चोटा जरूर लगा हो, लेकिन इस company के बारे में कुछ भी चोटा नहीं था, Pinin Farina early days में Lancia, Alfa Romeo, Fiat, Cadillac और Rolls Royce ऐसी companies के लिए bodybuild कर रही थी, Pinin Farina ने 1930s में ऐसी ही कई और भी companies से साथ काम करा, लेकिन उन्होंने जो गाड़ियां World War 2 के बार डिजाइन करी थी उनकी बात ही अलत, जिसमें सबसे पहले है Alfa Romeo 60 2500S और Lancia Aprilia Cabriole, दो ऐसी गाड़ियां जो Battista, Farina और उनके बेटे Sergio Paris Motor Show में लेकर पहुँच गए थे, जहां World War 2 के बाद से Italy की entry band थी, लेकिन उन्होंने वहाँ पर भी Huawei लूटी, 1947 में उन्होंने Sistalia 202 भी डिजाइन करी, जिस में महरत हासिल कर चुके थे, जिसकी वएसे वो ऐसी Earth Hugging और Sleek डिखने वाली गाड़ियां बना पाते थे, और यही वो रीजन था जिसकी वएसे एंजो फरारी अपनी गाड़ियों के डिजाइन पीनिन फरीना से करवाना चाहते थे, एंजो फरारी और बटीस्टा फरीना और उनके बेटे, सरजियों, तोर्तोना के एक कैफे में मिले, 1951 की इस मीटिंग को माने जाता है, कि ये इन दोनों कंपनीज के लिए एक टर्निंग पॉइंट की तरह थी, और आटो मोबील इंडस्टी के लिए भी, इसके बाद से पीनिन फरीना ने फरारी के लिए वो हर क पीनिन फरीना के सबसे बड़े क्लाइन थे, और पीनिन फरीना ने अलफा रोमयों को दुनिया की कुछ सबसे अच्छी दिखने वाली गाडियां थी, जैसे 1954 की जूलिएटा, जो की पहली पीनिन फरीना डिजाइंट कार थी, जो लार्ज नंबर्स में प्रड्यूस करी जब उनके बेटे सर्गियों और सन इनलो रेंजो कारली ने कंपनी की भागतोड समा ली, और सेम येर यानि की 1966 में विंट टैनल का कंस्रक्शन भी चालू करवा दिया गया, जिसको तैयार होने में 6 साल लग गए, जिसके वैसे पीनिन फरीना ऐसा करने वाली बहुती शुर कार्स की दुनिया में अलग ही बोलवाला था, लेकिन 21st century उनके लिए वैसी नहीं रही, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्स्राइब जरूर कर लें, क्यूंकि आप मेंसे सिर्फ 9% लोग ऐसे हैं, जो इस चैनल को सब्स्राइब करते हैं, लेट 2000 में पी पीनिन फईना सूपर एक्जोटिक कार्स पर कोच बिल्डिंग टेकनीक से काम किया करते थे, उसकी वएसे जाधा गाड़िया बनाना बहुत ही जाधा मुश्किल था, और फिट 21st century में CAD प्रोग्राम्स ने छोटी से छोटी कंपनी के लिए highly aerodynamic और अच्छी दिखने वादी गाड़नें डिजाइन करना बहुत ही जाधा आसान कर दिया, एक्जामपल के लिए हम कॉनिक से की बात कर सकते हैं, जो नोंने आज से 20 से 22 साल पहले ही अपनी कार इन हाउस डिजाइन कर ली थी, इन सब बातों की वएसे पीनिन फईना के लिए मुश्किलें बढ़ती चली जिसके चलते 28 में कई एंट्रप्रनोस उनकी मदद के लिए आगे भी आए, जैसे मशूर ब्रेक बनाने वाली कंपनी ब्रेंबो के चेर्मेन थे, जिनका नाम अलबर्टो है, पियर ऑफ फेरारी, मरिसाज फैमली जो की सीड़ बैल कंपनी के मालिक हैं, और इसमें रेतन ठा इन सबी ने मिलके 1 मिलियन यूरोस इंवेस्ट किये, बट ये कंपनी के लिए काफी नहीं था, आने वाले सालों में कई बैंक्स का पीनिन फाहिना पर बहुत ज़्यादा करजा चड़ता चला गया, और पीनिन फाहिना के हालात, बैंकर अपसी जैसे हो गए, ये सिलसिला 2015 तक ऐसे ही चलता रहा, जब तक महिंद्रा ग्रूप ने पीनिन फाहिना को एक्वायर नहीं कर लिया, महिंद्रा ग्रूप ने पीनिन फाहिना के 76% शेर्स एक्वायर करे, जिसके रिए उन्हों ने 168 मिलियन यूरोस हर्च किये, और इसमें भी मेजॉरिटी स्टेक्स टेक् बलकि महिंद्रा ने पीनिन फाहिना को इसलिए एक्वायर किया था क्योंकि महिंद्रा का मानना था कि पीनिन फाहिना की लेजेंडरी हाई-end design credentials पूरे महिंद्रा ग्रूप की design capabilities को काफी ज़्यादा बढ़ा देंगे महिंद्रा द्वारा पीनिन फाहिना acquisition के बाद भी पीनिन फाहिना आज free operate करती है और कई और भी companies के लिए car design करती है लेकिन वह महिंद्रा Global design studio के part भी है जिसमें महिंद्रा का Euro design studio और उनके इंडिया में स्थित design studio भी आते हैं और पीनिन फाहिना भी इसमें शामिल है इसके रावा महिंद्रा ने पीनिन फाहिना की मदद से अपने future dealerships के designs पर भी काम किया जिसके mockups उन्होंने 2.18 में ही तियार कर लिये थे और यह कुछ major reasons थे जिनकी वैसे महिंद्रा ने पीनिन फाहिना को acquire किया था लेकिन फिर यह hypercar कहां से आई Mr. Anand Mahindra ने एक interview में बताया था कि जब वो पावलो पीनिन फाहिना के founder के पोते हैं और पीनिन फाहिना के banks को यह समझाने की कोचिश कर रहे थे कि महिंद्रा ही पीनिन फाहिना के लिए best bidder है तो उन्होंने पावलो को बोला था कि वो उनके grandfather का पुराना सपना पूरा करना और वो सपना था पीनिन फाहिना की खुद की कार बनाने का और आनंद महिंद्रा का मानना है कि यही एक बात है जिसकी वैसे पावलो महिंद्रा के साथ जुड़ने के लिए राजी हो गए थे और इसलिए कार का नाम भी company के founder के नाम पर ही रखा गया था यानि कि Batista Batista को Automobili पीनिन फाहिना कंपनी के अंडर डेवलप किया गया जो पीनिन फाहिना की सब्सेडिरी ब्रैंड है और यह प्रोजेक्ट टेक महिंद्रा के अंडर एक्जेक्यूट हुआ Batista Remak Automobili की 120 kWh की battery pack यूज़ करती है और इसमें महिंद्रा की Formula E में expertise भी काम आई जो की one of the initial team है Formula E की यह cars 0100 की रफ़ता दो सेकिंड के अंदर पकड़ सकती है और ऐसी सिफ 1500 कार्स ही डेवलप करी जाएंगी पूरी दुनिया के लिए और इस गाड़ी का प्राइस सोला करोड के आसपास रहने वाला है महिंद्रा का कहना है कि पीनिंफरी ना थोड़ी सस्ती कार्स भी प्रेड्यूस करेगी बट डेविल नेवर कंपीट इंग टेस्ला मॉडल 3 प्राइस ब्रेकेट मैं मानता हूं कि आपको इस वीडियो को देखने में उतना ही मज़ा आया होगा जितना मुझे बनाने में आया